इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Ferium D3 Tablet एक विटामिन सप्लीमेंट है जिसमें फोलिक एसिड यानी कि बी नौ, साइनोकोबालामिन यानी कि बी बारह और पायरिडॉक्सिन हाइड्रोक्लोराइड यानी कि बी छः, कोलेकैल्सिफेरॉल यानी कि डी तीन और आयरन जैसे बी विटामिन होते हैं जो शरीर में लाल रक्त कोशिका उत्पादन को बढ़ाने में मदद कर सकते हैं। हीमोग्लोबिन निर्माण बढ़ाएं। ये फेफड़ों से शरीर में बेहतर ऑक्सीजन परिवहन में सहायता करता है। ये हड्डियों और दांतों की मजबूती में भी सुधार करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, आयरन शरीर में आयरन के भंडार की भरपाई करता है और हीमोग्लोबिन के उत्पादन में सहायता करता है। दो, फोलिक एसिड शरीर को लाल रक्त कोशिकाओं को बनाने में मदद करता है जो शरीर के अंगों में ऑक्सीजन की उचित आपूर्ति सुनिश्चित करता है। तीन, साइनोकोबालामिन एक विटामिन बी बारह कोएंजाइम है जो मस्तिष्क के स्वास्थ्य में सहायता करने और तंत्रिका माइलिनेशन को बढ़ावा देने में मदद कर सकता है। यह एक आवश्यक पोषक तत्व है जो शरीर को स्वस्थ लाल रक्त कोशिकाओं और तंत्रिका कोशिकाओं को बनाने में मदद कर सकता है। चार, पायरिडॉक्सिन एच सी एल प्रोटीन, वसा और कार्बोहाइड्रेट चयापचय और लाल रक्त कोशिकाओं और न्यूरोट्रांसमीटर के निर्माण में शामिल है। पाँच, कोलेकैल्सिफेरोल शरीर में कैल्शियम के स्तर को बढ़ाने में सहायता कर सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें और हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबाकर नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।